Welcome बच्चों, आज ये हमारा ऑड वन आउट का लास्ट वीडियो है। इसमें आपके दो टॉपिक्स बचे हुए हैं। देखिए, डी हमारा है विभाजन के आधार पर। इसके पहले के वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। इसमें दो टाइप के होते हैं। पहला, विशेष अनुपात में आकृतियों को समान या असमान भागों में विभाजन। मतलब कोई एक रेशियो दिया होगा जिसमें आकृतियां दो, तीन, चार, पाँच, मतलब सम, विषम या समान या असमान भागों में विभाजित होंगी। दूसरा जो टाइप होता है वो होता है मुख्य आकृति के अंदर आकृति का संबंध या विभाजन। मतलब एक मुख्य आकृति दी होगी, उसके अंदर एक और आकृति दी होगी, उससे उसका संबंध या उसके आधार पर उसका विभाजन। देखिए ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो लास्ट ईयर आए हुए हैं, आप इनको देखें। इसमें देखिए तीन आ, चार आकृतियां दी हुई हैं, जिनमें से तीन में दो सर्किल एक दूसरे को काट रहे हैं और एक बाहर है, जबकि डी वाले में सभी एक दूसरे को काट रहे हैं, इसलिए डी हमारा ऑड वन आउट हो गया। नेक्स्ट देखिए, इसमें डिफरेंट डिफरेंट डिजाइंस दी हुई हैं, सबको चार भागों में बांटा है, लेकिन ए, सी और डी में केवल एक भाग को रेखांकित किया गया है, जबकि बी वाले में दो भाग रेखांकित हैं, तो बी हमारा ऑड वन आउट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, इसमें बाकी तीनों आकृतियां एक दूसरे को काट रही हैं, जबकि ये दोनों आकृतियां एक दूसरे से केवल सटी हुई हैं, तो ए हमारा ऑड वन आउट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, ये, ये और ये तीनों आकृतियां एक समान हैं, जबकि इसमें लाइन बीच में है, तो ये बी वाला हमारा ऑड वन आउट हो जाएगा। फिर इनको देखिए, इसमें अब आप बहुत ध्यान से देखिएगा, इसमें सारी आकृतियां लगभग लग रहा है आधे भाग में बटी हैं, लेकिन जो ये बी वाली आकृति है इसमें आपकी खड़ी रेखा का इस्तेमाल है, बाकी सब में आपका पड़ी रेखा का इस्तेमाल है, यानी हॉरिजॉन्टल लाइंस का इस्तेमाल किया गया है डिवाइड करने के लिए, और बी वाले में वर्टिकल लाइन का इस्तेमाल किया गया है। सभी प्रश्नों के आगे उनके ईयर लिखे हुए हैं कि किस ईयर में कौन से क्वेश्चंस आए हुए हैं। इसमें देखिए सभी आकृतियां तीन भाग में डिवाइड हैं, लेकिन केवल सी वाली तीन बराबर भाग में डिवाइड है। इसमें देखिए ये छोटा, ये उससे बड़ा, ये उससे बड़ा, ये दोनों छोटे, ये बड़ा, ये छोटा, ये उससे बड़ा, ये उससे बड़ा, जबकि सी वाली जो आकृति है इसमें तीनों भाग इक्वल भाग में बटे हुए हैं, इसलिए सी हमारा ऑड वन आउट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, बाकी सारी आकृतियों में कोई डिवाइडेशन नहीं है, जबकि सी वाले को दो भाग में बांटा गया है। इसमें अंदर तीनों में सर्किल बना है, जबकि इसमें ट्रायंगल बना है, तो ये हमारा ऑड वन आउट हो जाएगा। नेक्स्ट फिगर में देखिए, इसमें सब में सर्किल बना है, लेकिन इसमें बाहर की आकृति ए, सी और डी में डिफरेंट है, जबकि बी वाले में अंदर भी सर्किल है और बाहर भी सर्किल है, तो बी हमारा जो है वो ऑड वन आउट हो जाएगा। नेक्स्ट इस क्वेश्चन को देखिए बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अक्सर एग्जाम में आता है। इसमें देखिए इन दोनों को भी आमने सामने है, इसमें भी आमने सामने है, इसमें भी आमने सामने है, इसमें आमने सामने नहीं है। या आप इस तरह भी देख सकते हैं, देखिए इन दोनों के बीच में एक दो तीन खाने का गैप इधर भी है, एक दो तीन खाने का गैप इधर भी है, जबकि इसमें एक साइड एक, दो, तीन, चार खाने का गैप है और इस साइड एक, दो, तो ए वाला हमारा ऑड वन आउट हो जाएगा। नेक्स्ट फिगर देखिए, अब आपको लग रहा होगा कि डी ऑड वन आउट है, लेकिन डी ऑड वन आउट नहीं है बच्चों, ध्यान दीजिएगा। क्यों? क्योंकि देखिए बी को चार बराबर भागों में बांटा गया, सी को भी चार बराबर भागों में बांटा गया और डी में इस तरह से रेखा खींचने पे ये चारों चार बराबर भाग बन रहे हैं, जबकि इसमें आपके ये सब अलग-अलग साइज के भाग बन रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे डी नहीं, ए ऑड वन आउट आपका होगा, इस बात को ध्यान दीजिएगा। ये वाला क्वेश्चन बच्चे अक्सर गलत करते हैं क्योंकि उनको लगता है सब में प्लस खींचा है तो उन्होंने बिना सोचे समझे सीधे डी पे लगा देते हैं, ऐसा नहीं है। आप ध्यान दीजिए, अच्छे से क्वेश्चंस को पहले पढ़िए और फिर सॉल्व करिए। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है बच्चों वो है वास्तविक चित्र पर आधारित। इस तरह के क्वेश्चंस अब बहुत कम आते हैं, लेकिन इन्हें भी पढ़ना ज़रूरी है क्योंकि ये आ भी सकते हैं। देखिए इसमें अब आपका जो पहला प्रश्न है इसमें देखिए ए, सी और डी किचन के आइटम्स हैं, जबकि बी एक फ्रूट है, तो ये हमारा ऑड वन आउट हो गया। सेम इसी तरह से आप देखिए ए, बी और सी आउटडोर गेम्स में खेले जाने वाले सामान हैं, जबकि डी इंडोर गेम खेलने वाला सामान है। नेक्स्ट देखिए, यहाँ देखिए टमाटर है, मूली, गाजर और आलू। अब मूली, टमाटर, मूली, गाजर और आलू आपका ज़मीन के अंदर उगते हैं, जबकि टमाटर आपका ज़मीन के ऊपर उगता है। और क्वेश्चन देखिए बच्चों, इसमें देखिए ये शर्ट है, फ्रॉक है, टी शर्ट है और पैंट है। तो ये तीनों अपर पार्ट में पहनने वाले कपड़े हैं, जबकि ये लोअर पार्ट में पहनने वाला कपड़ा है, तो डी हमारा ऑड वन आउट हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिए, ये देखिए सुई है, चाकू है, तीर है और ये चिमटा है। ये जो तीनों हैं ये तीनों नुकीले हैं, जबकि ये चिमटा नुकीला नहीं है, तो हमारा फोर जो है वो ऑड वन आउट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, इसमें चम्मच है, चाकू है, आपका कांटा है और उसके बाद से क्या है, बाल्टी है। तो ये तीनों लगभग एक तरह के आइटम है, टेबल आर्टिकल्स हैं, जबकि ये आपका बाल्टी किचन में यूज़ होता है लेकिन टेबल आर्टिकल नहीं है, तो फोर हमारा ऑड वन आउट हो जाएगा। यहाँ पे बच्चों हमारा ऑड वन आउट का पहला वाला सेक्शन खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम बच्चों आकृति मिलान फिगर मैचिंग का पूरा डिटेल वीडियो पढ़ेंगे। एक ही वीडियो में ये पूरा लेक्चर कवर होगा, तो आप इस वीडियो को अवश्य देखें। ये नेक्स्ट वीक आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो पढ़ते रहिए, नवोदय की तरफ बढ़ते रहिए।